दोस्तों, अगर आप चाहते हैं अपनी फैमिली के लिए 5 सीटर कार जो कि दिखने में बहुत ही बेहतरीन हो, जिसका डिज़ाइन बहुत ही बोल्ड हो और उसमें आपकी फैमिली अच्छे से प्रॉपर बैठ सके, उसमें लेग रूम और हेड रूम एकदम अच्छे सा हो और उसमें आपको माइलेज भी अच्छा खासा मिल जाए, तो जी हाँ, आप सही वीडियो में आए हैं। आज हम बात करने वाले हैं Nissan Magnite की। Nissan Magnite की प्राइस की बात करें तो Nissan Magnite आपको शुरुआती कीमत में 5.71 लाख रुपीस की आ जाती है। ये आपका बेसिक वेरिएंट आता है, इसमें आपको पावर विंडो, पावर स्टीयरिंग ऐसे कुछ फीचर्स इसमें आ जाते हैं। उसी के साथ Nissan Magnite के 2-3 वेरिएंट और आते हैं जिनके नाम है Nissan Magnite XL variant, इसके बाद आता है XV, XV premium, इसी के साथ साथ इनके टर्बो वेरिएंट भी आते हैं। बात करें Nissan Magnite के XL variant की तो इसकी प्राइस पड़ती है आपको 6.47 लाख। इसके बाद आता है XV manual variant जिसकी प्राइस आपको पड़ती है 7.5 लाख रुपीज से। इसके बाद आता है XV का DT manual variant जो कि आपको 7.21 लाख रुपीस का पड़ेगा। इसके बाद आता है Nissan Magnite का टर्बो XL variant जो कि टर्बो आता है, जिसमें आपको इंजन काफी अच्छा मिल जाएगा। हालांकि इसमें 1 लीटर का 999 cc का इंजन आता है जो कि बहुत कम पावर जनरेट करता है, पर इस कार के लिए ये सफिशिएंट है। अगर आप चाहते हैं इस बजट में कार लेना तो इस वेरिएंट में आपको सारे बेसिक फीचर्स भी मिल जाते हैं और ये कार दिखने में भी काफी अच्छी लगती है। इसके बाद बात करें Nissan Magnite के XV premium variant की जो कि इसका टॉप वेरिएंट है, ये आपको 7.85 लाख रुपीस का पड़ जाता है। इसके साथ ही एक नया वेरिएंट भी इसमें हाल ही में लागू हुआ है जो कि है Nissan Magnite का XV executive, जिसमें आपको XL के बाहर के भी अच्छे अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि मात्र 17,000 अगर आप ज़्यादा दे दें, जो कि Nissan Magnite का XL variant है, उसमें अगर आप 17,000 रुपीज़ और बढ़ा देंगे तो आपको XV executive मिल जाएगा, जिसमें आपको काफ़ी फीचर्स एडिशनल मिल जाएंगे, जिसमें आपको एलॉयज भी अच्छे मिल जाते हैं। अब बात करते हैं Nissan Magnite के कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में, और जो कि बहुत ही अच्छे अच्छे फीचर्स भी हैं, फीचर्स की पूरी भरमार इस कार में। तो बात करते हैं Nissan Magnite के 20 से भी ज्यादा वेरिएंट है। तो दोस्तों, Nissan Magnite के कुल मिला के 20 से भी ज्यादा वेरिएंट आते हैं। इसमें मैनुअल के साथ ही ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का भी ऑप्शन उपलब्ध है। Nissan Magnite की कीमत 5.71 लाख रुपीज से लेकर 10.15 लाख रुपीज तक जाती है। फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर मिल जाता है। इसमें आपको एप्पल कारप्ले मिल जाएगा जो कि 8 इंच की बड़ी सी स्क्रीन में आपको मिलता है, टच स्क्रीन में मिलता है। इसमें 16 इंच के आपको टायर मिलते हैं जो कि एलॉयज के साथ आते हैं। इसके साथ ही इसमें automatic AC, wireless charger, air purifier, JBL की speaker, dual airbag, rear parking sensor, ABS, EBD, LED headlamp के साथ, इसी के साथ इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल भी आपको मिल जाता है। कंपनी का दावा है कि आपको इसमें 20 kmpl तक की माइलेज मिल जाती है, जो कि काफी अच्छी है एक फैमिली के हिसाब से। माइलेज के बारे में थोड़ी और बात करें तो भारत में निसान ने कम दाम में अच्छे फीचर्स के साथ Nissan Magnite पेश की है, जो कि सब कॉम्पैक्ट SUV जो कि 4 मीटर का सेगमेंट होता है, उसमें काफी अच्छी कार आपको देखने को मिल जाती है। ये 5 सीटर SUV को 1 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन के साथ पेश किया गया है, जो कि 100 PS की पावर और 160 Nm का टॉर्क जनरेट करता है। भारत में Nissan Magnite का मुकाबला Tata Nexon, Kia Seltos, Hyundai Venue, Maruti Brezza, Toyota Urban Cruiser, Mahindra XUV 300, Renault Kiger जो कि इसकी एक सिस्टर कंपनी है, उसके साथ ही Citroen C3 के साथ भी इसका मुकाबला होता है। तो दोस्तों ये थी Nissan Magnite की सारी डिटेल्स। तो दोस्तों अगर आप प्लान कर रहे हैं एक सुंदर सी गाड़ी अपनी फैमिली के लिए जो कि दिखने में काफ़ी अच्छी हो और इसमें आपको सारे फीचर्स भी मिल जाएं, जो कि फीचर्स के साथ पूरी लोडेड हो और इसमें आपको अच्छा खासा माइलेज भी मिल जाए, तो आप जा सकते हैं बिल्कुल Nissan Magnite की तरफ। Nissan Magnite में आपको एवरेज भी अच्छा मिलेगा और इसमें आपको सेफ्टी भी 4 स्टार की मिल जाती है, जो कि बहुत ही अच्छी बात इंडिया को देखते हुए, जो कि निसान ने बनाई है अपनी गाड़ी बहुत ही अच्छी बनाई है, क्योंकि इस सेगमेंट में इतनी अच्छी सेफ्टी कोई भी कार नहीं दे रही है। इसके बाद आपको थोड़ा बहुत पैसा एक्स्ट्रा लगा के आप टाटा की तरफ भी जा सकते हैं, पर आपका बजट है 6 से 7 लाख तक, तो आप जा सकते हैं Nissan Magnite की तरफ। दोस्तों आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं और एक बार Nissan Magnite की टेस्ट ड्राइव जरूर लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो जरूर से सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।